आज हम आपसे बात करने हैं कुबोता के एकदम न्यू मॉडल पचपन जीरो दो के बारे में। बहुत ही ज़्यादा खास ट्रैक्टर है, इसकी आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। पच पचपन एच में ट्रैक्टर आता था कुबोटा का, एक पैंतालीस में आता था। तो इन्होंने इस जो दस एच का गैप है इसको भरने के लिए पचास एच का एक ट्रैक्टर बनाया है, बहुत ही शानदार। किसान साथियों, ट्रैक्टर की कुल लंबाई सैंतीस सौ बीस एम एम है, ट्रैक्टर का वजन तेईस सौ दस के जी है, ट्रैक्टर का व्हील बेस इक्कीस सौ एम एम है और ट्रैक्टर का ग्राउंड ग्राउंड क्लियरेंस 420 एम एम दिया गया है। बहुत ही शानदार ट्रैक्टर है। इसकी एक एक स्पेसिफिकेशन, एक एक टेक्नोलॉजी की आपसे बात की जाएगी। पाँच साल की स्टैंडर्ड वारंटी कंपनी दे रही है, लिखकर यहाँ पर टैग लगा हुआ है। Designed by Kubota in Japan, Japan की तकनीक पर पूरी तरह से आधारित है। सिंक्रोमैस गियर शिफ्टिंग है, बारह प्लस चार, dual PTO, dual clutch, dual मतलब डबल पी अलग से क्लच है। तो हर एक चीज़ की इसके बारे में बात कर। किसान साथियों, ट्रैक्टर को जिस तरह के सिंगल पीस बोनट के साथ आता है जो कि हाइड्रोलिक जैक की मदद से ऊपर उठता है ऑटोमेटिकली। बात करें अगर इसके इंजन की, तो इसके अंदर आपको उनचास हॉर्स पावर, पचास हॉर्स पावर भी कह सकते हैं, बाईस सौ इंजन रेटेड आरपीएम, चार सिलेंडर, टर्बो चार्ज्ड, चौबीस सौ चौंतीस सीसी का इंजन मिलता है, जिसका बोर सतासी एम एम और स्ट्रोक 102 एम एम दिया गया है। किसान साथियों, ट्रैक्टर की एस एफ सी वैल्यू 235 ग्राम प्रति किलोवाट आवर्स है। इसका मैक्सिमम टॉर्क तिरासी न्यूटन, एक सौ तिरासी न्यूटन मीटर है, जो कि 1200 इंजन रेटेड आरपीएम पर निकालता है। और कंपनी बोलती है कि ये 35% मैक्सिमम टॉर्क या बैकअप टॉर्क इस ट्रैक्टर के अंदर आता है। बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज़ का इंजन है। ई सी सी ई सी डी I S तकनीक है, कम डीजल खपत, चार वॉल्व सिस्टम है, हर पिस्टन में चार वॉल्व लगे हैं, दो होते हैं नॉर्मली। बैलेंसर शाफ्ट है, जिससे ट्रैक्टर का वाइब्रेशन बहुत ही कम हो जाता है। हर पिस्टन पर मतलब इंजन के अंदर आपको टोटल दो बैलेंसर शाफ्ट मिलती हैं। इसके अंदर पाँच फिन का क्लच है, नॉर्मली चार या तीन फिन का क्लच आता है, जिस इससे कि इसकी लाइफ पाँच फिन होने के बावजूद काफ़ी अच्छी होती है। यहाँ पर ये टर्बो लगी हुई है, क्योंकि ये टर्बो चार्ज्ड इंजन ट्रैक्टर के अंदर दिया गया है। पचास एच पी कैटेगरी का ये ट्रैक्टर है, बहुत ही शानदार, बहुत ही जानदार। किसान साथियों, जो कुबोता ट्रैक्टर का इंजन है टर्बो चार्ज, ये टर्बो चार्ज टर्बो के लिए ही डिज़ाइन किया जाता है। ऐसा नहीं है कि इंडिया में जो कंपनियां होती हैं देसी वाली, ये पुराने वाले इंजन में ही टर्बो ठोक कर किसान को चिपका देती हैं, लेकिन इसका इंजन ही अलग से टर्बो के हिसाब से डिज़ाइन किया जाता है। टर्बो वाला इंजन आपको अलग से मिलेगा, नॉन टर्बो वाला इंजन आपको अलग से डिज़ाइन किया हुआ मिलेगा। काफ़ी अच्छी बात है। इनलाइन पंप दिया गया है, बोस कंपनी का नहीं है, कुबोता कंपनी खुद ही इस पूरे के पूरे इंजन और पंप को डिज़ाइन करती है, उसी के अंदर इनलाइन तकनीक के साथ ये पंप दिया गया है। साथ ही आपको डबल डीजल फिल्टर और वाटर सेपरेटर की सुविधा ट्रैक्टर के अंदर दी गई है, जो कि ये काफ़ी अच्छी बात है। फाइबर का टैंक है पैंसठ लीटर का, उसमें वैसे उमस या पानी नहीं बनता, लेकिन फिर भी एहतियात के तौर पर इसमें आपको वाटर सेपरेटर की सुविधा मिल जाती है।
यहाँ पर ये टेंडम पंप है, हाइड्रोलिक का पंप अलग, पावर स्टीयरिंग का पंप अलग, जिससे आपकी दोनों चीज़ें मेंटेनेंस फ्री रहती हैं। आप देख सकते हैं दो पंप है, हाइड्रोलिक का अलग दिया गया है, पावर स्टीयरिंग का अलग से दिया गया है। किसान साथियों, पावर स्टीयरिंग और हाइड्रोलिक पंप में पावर स्टीयरिंग का जो पंप है और हाइड्रोलिक का जो पंप है उसमें चलने वाले तेल तेल आपका पिछले हिस्से का ही आता है, लेकिन पंप में आने से पहले इस फिल्टर की मदद से उसको फिल्टर कर दिया जाता है, जिससे आपकी दोनों चीज़ें मेंटेनेंस फ्री रहती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सात पचास सोलह के अगले टायर हैं, double acting balance type power steering दिया गया है, जो कि ये काफ़ी अच्छी बात है। Double acting power steering smoothly work करता है, जो सिंगल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग होता है उसके मुकाबले थोड़ा सा। फिक्स फ्रंट एक्सल एडजस्ट नहीं कर सकते, लेकिन काफ़ी मजबूत है, हैवी ड्यूटी है। इसके आप इस पर आप लोडर वगैरह भी लगा सकते हैं आगे, कोई दिक्कत नहीं है। डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग दिया गया है। किसान साथियों, बैटरी को आगे रखा गया है, जो कि आपके हुड के अंदर एकदम सेफ रहती है। साथ ही आपको कूलेंट विद ओवरफ्लो रिजर्वोयर का एक बॉक्स दिया गया है, जिससे आपको बार बार कूलेंट डालने की आवश्यकता नहीं पड़ती। यहाँ पे आपका कूलेंट खुद से ही डल जाता है, खुद से ही रिजर्व हो जाता है। एकदम कारों वाला कूलिंग सिस्टम है, काफ़ी अच्छा। रेडिएटर काफ़ी बड़े साइज़ का है और रेडिएटर के आगे एक एक्स्ट्रा जाली दी गई है, जिससे कि कूड़ा करकट आपके रेडिएटर के अंदर ना जाए और उसकी लाइफ लंबी रहे। इसके अंदर आपको सूखा वाला एयर फिल्टर मिलता है, ड्राई टाइप का तेल वगैरह डालने की कोई झंझट नहीं नहीं है। डुअल एलिमेंट मिलता है, इसमें आपको दो जाली दी गई है, डबल जाली, जो कि हवा को शुद्ध करके इंजन तक पहुंचाती है। किसान साथियों, बात करते हैं ट्रैक्टर के कंफर्टनेस की। प्लेटफॉर्म देखिए, क्या शानदार प्लेटफॉर्म है, एकदम फ्लैट डेक और बहुत ही ज़्यादा स्पेस है किसान साथी के लिए ऑपरेट करने के लिए। सस्पेंडेड पैडल है, ऊपर से नीचे की तरफ लटके हुए एकदम कारों की तरह। बिल्कुल साइड में गियर लीवर्स दिए गए हैं, फुल्ली एडजस्टेबल सीट दी गई है, आगे पीछे ऊपर नीचे, और अपने वजन के हिसाब से भी आप सीट को एडजस्ट कर सकते हैं। डिफरेंशियल लॉक की सुविधा ट्रैक्टर के अंदर दी गई है। आजकल काफ़ी सारे ट्रैक्टर्स ने ये गायब कर दिया, लेकिन ये एक काफ़ी अच्छा फीचर होता है एक ट्रैक्टर में डिफरेंशियल लॉक का। तो काफ़ी शानदार डेक है, काफ़ी शानदार प्लेटफॉर्म है और काफ़ी कंफर्टेबल ट्रैक्टर होने वाला है। किसान साथियों, पिछले वाले टायर सोलह नौ अट्ठाईस के मिलते हैं। पीछे से आप ट्रैक्टर को देखिए, काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी पीछे से बनाने की कोशिश की गई है, क्योंकि ट्रैक्टर पीछे से हैवी होना ज़रूरी है। एक पचास एच पी का एक टर्बो चार्ज इंजन है, शक्तिशाली इसके अंदर, तो जैसी ये पावर लगाएगा उसके हिसाब से अच्छा होना ज़रूरी है। मड गार्ड के बीच में भी एक ग्रिल दी गई है। इसका पिछला वाला एक्सल कुछ ग्रीसिंग पॉइंट्स के साथ आता है। इसके आपको पिछले हिस्से के कुछ पॉइंट्स पर ग्रीस करना पड़ता है, पूरा का पूरा पिछला एक्सल तेल में डूबा हुआ नहीं है।
प्लेनेटरी गियर ड्राइव ड्राइव तकनीक का मजबूत पिछला एक्सल दिया गया है, पीडी भी आप बोल सकते हैं, ईपीआई भी बोल सकते हैं और प्लेनेटरी गियर ड्राइव टाइप की तकनीक भी बोल सकते हैं। किसान साथियों, lift capacity, maximum lift capacity 2100 KG की है, जो कि श्रेणी में सबसे अधिक है। लिंकें देखिए कितनी मजबूत हैं और लिंकों के सपोर्ट भी आप देखिए कितने अच्छे तरीके से लिंकों के सपोर्ट दिए गए हैं। और आप इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं, आगे पीछे भी एडजस्ट कर सकते हैं अपने लिंकों को और ऊपर से नीचे भी आप लिंकों को एडजस्ट कर सकते हैं। दोनों तरफ काफ़ी अच्छी सपोर्ट दी गई है लिंकों की। साथ ही आपको तीन सेंसिंग पॉइंट दिए गए हैं मिट्टी के अनुसार आपकी हाइड्रोलिक पर लगे हुए इम्प्लीमेंट को सेंस करने के लिए। कुबोता की सेंसिंग कैसी है ये कमेंट करके ज़रूर बताएं, जो भाई कुबोता जोत रहे हैं, जिनके पास कुबोता है। अब बात करते हैं इसकी पीटीओ की, तो इसके अंदर आपको 43, तैंतालीस एच पी, सिक्स स्प्लाइन, 540 आरपीएम वाली पीटीओ मिलती है, डुअल पीटीओ, जो कि अपने 540 आरपीएम, 2160 इंजन रेटेड आरपीएम पर और 750 पीटीओ के आरपीएम 2200 इंजन रेटेड आरपीएम पर निकालती है, जो कि इकोनॉमी पीटीओ या डुअल पीटीओ भी आप इस पीटीओ को बोल सकते हैं। तो दो ऑप्शन या दो तरह की पीटीओ आपको इसमें मिल रही है। सबसे अच्छी एक और बात है, यहाँ पर आपको डबल एससीवी वॉल्व मिलता है। लेज़र लेवलर चलाना हो, एमबी प्लाऊ चलाना हो, हाइड्रोलिक से संबंधित लोडर डोजर वगैरह इसमें असेंबल करना हो, उसके लिए आपको डबल एससीवी वॉल्व दिया गया है। और इनको ऑपरेट करने के लिए आगे अलग से एक सेपरेट लीवर डबल एक्टिंग आगे हाइड्रोलिक लीवर के पास दिया गया है, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। और ये येलो कलर का लीवर जो आप देख रहे हैं बड़ा सा, ये यहाँ पर आपको पीटीओ का लीवर मिलता है। आ, ये इससे आप आपकी स्टैंडर्ड पीटीओ और डुअल जो मतलब इकोनॉमी पीटीओ है उसको कन्वर्ट करने के लिए इस लीवर का यूज़ करते हैं। तो ओवरऑल पिछला हिस्सा काफ़ी अच्छा है और हर चीज़ को काफ़ी अच्छे से मैनेज किया गया है। और ये देखिए पिछले जो मडगार्ड है उनकी सपोर्ट देखिए आप, कितनी मजबूत सपोर्ट कंपनी ने प्रोवाइड कराई है। इसके ऊपर आप कैनोपी भी लगा सकते हैं, छतरी ट्रैक्टर की हैवी वाली भी असेंबल करवा सकते हैं। एकदम वाइब्रेशन फ्री है। इसके मडगार्ड भी वाइब्रेशन बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि आप देखिए कितनी ज़्यादा हैवी सपोर्ट दोनों ही मडगार्ड को दी गई है। बिल्कुल छोटा सा स्टीयरिंग व्हील है, काफ़ी कंफर्टेबल है। यहाँ पर डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है, 3000 प्लस इंजन रेटेड आरपीएम तक। किसान साथियों ट्रैक्टर का क्लच देखिए आप कितना शानदार है, एकदम सस्पेंडेड है, ऊपर से नीचे की तरफ लटका हुआ। फाइव फिन का क्लच है। उससे फ़ायदा उससे फ़ायदा यह है कि एक तो दबाने में बहुत ज़्यादा आसान है, दूसरी बात अगर आपका नॉर्मल ट्रैक्टर का क्लच चार साल काम करेगा तो ये आपका क्लच छः साल काम करेगा। ये है पीटीओ का इंडिपेंडेंट क्लच।
येलो वाला। पीटीओ का इंडिपेंडेंट क्लच है, अलग से पीटीओ का एक क्लच दिया गया है, जो कि ये काफ़ी अच्छी बात है। पीटीओ का लीवर नहीं है, पीटीओ का क्लच है, इंडिपेंडेंट क्लच। लीवर आपको इसमें पीछे मिलता है, पिछले हिस्से की तरफ मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया है। बात करते हैं इसके गियर बॉक्स की, तो इसके अंदर आपको 12 गियर आगे जाने के लिए, 4 गियर पीछे जाने के लिए फुल सिंक्रोमेश टाइप की तकनीक के साथ साइड शिफ्ट गियर लीवर्स दिए गए हैं। इसकी आगे की स्पीड 1.8 से लेकर 30.8 किलोमीटर प्रति घंटा और पीछे जाने की स्पीड 5.1 किलोमीटर प्रति घंटा से लेकर 14 किलोमीटर प्रति घंटा इंजन रेटेड आरपीएम यानी 2200 इंजन रेटेड आरपीएम पर दी गई है। बहुत ही शानदार गियर बॉक्स है, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती शिफ्टिंग के दौरान। लाइफ कैसी है, क्योंकि कुबोता ज़्यादा चला नहीं है इंडिया में अभी तक। ये देखिए यहाँ पर कौन से गियर में कितने आरपीएम पर कितनी स्पीड है, आप वीडियो को रोककर अधिक जानकारी ले सकते हैं। आपके पीटीओ वगैरह के आरपीएम की सब जानकारी इसके ऊपर आपको चार्ट के ऊपर मिल जाएगी। राइट हैंड साइड पे पोजीशन कंट्रोल, ड्राफ्ट कंट्रोल के लीवर दिए गए हैं 2100 केजी की भारी लिफ्ट कैपेसिटी को कंट्रोल करने के लिए। ये है डबल एससीवी वॉल्व का लीवर, जो क्यूआरसी कपलर पीछे लगा है, हाइड्रोलिक वाले दो वॉल्व लगे हैं, उनके लिए ये एक अलग से डबल एक्टिंग लीवर दिया गया है। तेल में डूबे हुए multi plate disc brake tractor के अंदर आते हैं। ये देखिए ब्रेक्स के पैडल भी काफ़ी शानदार हैं, एकदम ऊपर से नीचे की तरफ लटके हुए। ब्रेकिंग सिस्टम भी काफ़ी अच्छा है। और एक और सबसे अच्छी बात है, इसकी आप पैर से दबाने वाली रेस देखिए कितनी शानदार तरीके से डिज़ाइन की गई है। तो किसान साथियों, यही सब कुछ था kubota mu5502 के बारे में। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। ओवरऑल ट्रैक्टर मुझे काफ़ी पसंद आया, लेकिन प्राइस थोड़ी सी ज़्यादा है। प्राइस मैं आपको इसकी बताऊँ, इसकी प्राइस है नौ लाख चौदह हज़ार रुपये। प्राइस फिक्स नहीं है, आप बार्गेनिंग कर सकते हैं, डीलर के साथ आप सौदा कर सकते हैं। किसान।
चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपना कीमती सुझाव कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएँ। बहुत बहुत धन्यवाद।